चिंदवारा पुलिस कप्तान मनोज रॉय अब लगाएंगे जनता दरबार जी हाँ, अनूठे काम करने के लिए जाने जाने वाले एसपी मनोज रॉय ने निर्णाई लिया है कि अब हर शनिवार पुलिस गाउं गाउं जाकर लोगों की समस्याइं सुनेगी और उनका त्वरित निवारण करेगी देखिए एखास रिपोर्ट चिंदवारा पुलिस कप्तान मनोज रॉय की अनूठी पहल गाउं में लगेगा अब पुलिस का जनता दरबार हर शनिवार को अलग अलग गाउं में लगेगा जनता दरबार आम जनता की समस्या को खुद सुलजाएंगे अब पुलिस कप्तान अब तक आपने नेताओं और संत महात्माओं के जनता दरबार के बारे में सुना होगा लेकिन सीएम कमलनात के गड़ छिनवारा में पुलिस कप्तान मनुज रॉय ने पुलिस का जनता दरबार लगाने का अनूठा प्रयोग किया है जिसके तहट अब हर शनिवार को पुलिस द्वारा गाउं गाउं जाकर लोगों की समस्या सुनकर उनका निवारन किया जा रहा है ये नजारा थाना मोहखिड के ग्राम उम्रा नाला चौकी का है जहां मनुज रॉय जन समबात कर उनकी समस्याओं को सुन रहे हैं उसे लोग ठाने चौकी पर जाना पसंद नहीं करते हैं कि वहां जाएंगे पता नहीं क्या व्यवार किया जाएगा किस तरह से हमारे साथ बात होगी तो मैंने ये सोचा कि अगर हमारे पास जिले में 24 थाने हैं अगर हर थाने में हम प्रतेक सनिवार को एक जन समबाद रखें जिसमें उस गाओं के सभी गर्माने लोग वहां के महिला, युवा, वहां के अन्य विभाग के लोग अगर वहां आएं तो उस गाओं के नकिवल पुलिस से समब्दित बलकि हम दूसरे विभागोंसे भी और एक सामानमें पुलिस कप्तान मनुच रॉय का कहना है कि आज लोगों की समस्याओं को सुना और पुलिस ने भी सकरात्मक चर्चा की ऐसे ही जनसमवाद आगे भी जारी रहेगा पुलिस बल की बिद्धी को लेके टायल हेंडेट की गाड़ी मत्पुन जगाओं को आने जाने को लेके मत्पुन लोगों ने अपने बाते बताई इनको लेके मैंने अभी मिर्देशिक कर दिया है और आगे भी हम लोगों का प्यास होगा कि इस तरह के जनसमवाद लोगों के साथ हम लोग करें और लोगों की समस्याओं को सुने और मौके पर ही उसका निराकरन करने करने हैं पताने के जिले के एस पी मनोज रॉय के काम करने का तरीका बाग की पुलिस अधिकारियों से बिलकुल अलग है शायद यही कारण है कि मनोज रॉय को सी एम कमलनाथ ने अपने ग्रह जिले छिंदवाडा में तैनात किया है प्यूर रिपोर्ट, MP News, छिंदवाडा